Welcome back to my YouTube channel GYAN Tech Series. And आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पर अपने प्ले स्टोर पर जाकर threads ऐप्स को Download कर रहे हैं लेकिन Download नहीं हो रहा है, तो threads app की Download की problem को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से threads app को Download कर पाएंगे। जैसे आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाते हैं, जाने के बाद threads app को Download करते हैं लेकिन Download नहीं हो रहा है। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स पर जाना है। अब आपके फ़ोन में जितनी भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स पर क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Google Play Store. Google Play Store पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज का, इसमें क्लिक करेंगे। सबसे नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, क्लियर डाटा का, क्लियर कैसे का। क्लियर कैसे में क्लिक करेंगे। अब आपके गूगल प्ले स्टोर की जितनी भी टेम्परेरी फाइल करने के बाद आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद वापस से प्ले स्टोर पर जाएंगे, सर्च बार में टाइप करेंगे threads और इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो Download problem आ रही थी वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी और आपका threads app Download होना स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को Subscribe ज़रूर करें।